Good evening to all. आवाज़ क्लियर आ रही है? नमस्ते संगीता जी। तो चलिए शुरू करते हैं इंडियन polity में नेक्स्ट टॉपिक हमारा, जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट टॉपिक है, और ये टॉपिक है मूल अधिकारों का, fundamental rights. Good evening Bindiya ji. बहुत सारे क्वेश्चन बनने के चांसेस हैं यहाँ पे, और समझ के लिए तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ये टॉपिक, ठीक है। हर जगह अप्लाई होगा। थोड़ा सा डिटेल में देखेंगे क्योंकि ये एक टॉपिक है जिसे डिटेल में देखना पड़ेगा, बाकी में तो इतने डीप में जाके सवाल नहीं आते। मूल अधिकारों से बहुत ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं। तो थोड़ा सा बैकग्राउंड देख लेते हैं कि मूल अधिकार का जो उदय है वो कहाँ से होता है विश्व में। तो ऐसा कहते हैं कि मूल अधिकारों का जो जन्म है एक्चुअल में वो ब्रिटेन में हुआ। सबसे पहले ब्रिटेन में 1215 में मूल अधिकारों से संबंधित एक पेपर प्रकाशित किया गया, उसे कहा जाता है मौलिक अधिकारों का मैग्ना कार्टा, जिसमें बड़ा डिटेल से लिखा गया मूल अधिकारों के बारे में, मैग्ना कार्टा, ठीक है। फिर इसके बाद आप वर्ल्ड history में पढ़ेंगे कि फ्रांस में क्रांति होती है, और फ्रांस की क्रांति का जो प्रभाव है हमारी प्रस्तावना में भी दिखता है, क्योंकि हमने जो शब्द लिए हैं स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व, भाईचारे की भावना, तो ये सब जो फ्रांस की क्रांति से ही ये शब्द हमारे आए हैं। तो यहाँ पर स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व, भाईचारे की भावना, इन सभी को अधिकारों के रूप में माना गया, इनकी मांग की गई एज ए राइट, ठीक है। स्वतंत्रता, बंधुत्व, इनकी एज ए फंडामेंटल राइट यहाँ पे डिमांड की गई, ठीक है। फिर इसके बाद हम देखते हैं कि 1787 में यहाँ पे फ्रांस की क्रांति का समय भी ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे फ्रांस की जो क्रांति हुई थी वो 1789 में हुई थी, ठीक है। अब थोड़ा सा बैक चलते, 1787 में अमेरिकी संविधान बन गया था, पर जब यहाँ पे सबसे पहले अमेरिकी संविधान बना था तब मूल संविधान में अधिकार नहीं दिए गए थे। बाद में इसे संशोधित किया गया और 1791 में यहाँ पे अमेरिकी संविधान में भी मूल अधिकार प्रदान किए गए। अब ये बात आपके लिए सारी बातें इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। इसको इस तरह से मत समझिएगा कि ये कौन से सवाल हमसे पूछे जाते हैं, ये आपके लिखने में काम आते हैं मेंस में, ठीक है। और एक बात ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे जब 1791 में दोबारा मूल अधिकार शामिल किए गए तब अमेरिका विश्व का पहला देश बन गया जिसने रिटर्न में यहाँ पर संविधान के द्वारा अपने नागरिकों को मूल अधिकार दिए, ठीक है। तो अमेरिका विश्व का पहला देश है इस मामले में। इसके बाद ही अधिकारों को लेकर ही 10 दिसंबर 1948 को यहाँ पर यूएनओ ने मानवाधिकार को मान्यता दी, ठीक है। मानव के जीने के लिए जो बेसिक राइट्स हैं उनको पूरे विश्व में यहाँ पे मान्यता दी गई 10 दिसंबर 1948 को। इसीलिए इसे अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस भी हम यहाँ पर कहते हैं। तो ये तो है इतिहास की वर्ल्ड में किस तरह से ये जो मूल अधिकार हैं ये इवॉल्व हो रहे हैं, किस तरह से इवॉल्व हो रहे हैं, ठीक है। अब बात करते हैं भारत के संविधान में, भारत के संविधान में ये किस तरह से इवॉल्व हुए। इसमें देखिएगा कि सबसे पहले जब मैं आपको पहला लेक्चर बताया था मैंने polity का, तो उसमें ये बात भी कही थी मैंने आपको कि बाल गंगाधर तिलक ने 1895 में एक विधेयक पेश किया था, स्वराज विधेयक, ठीक है। हमने इसको संविधान सभा के संदर्भ में पढ़ा था और इस स्वराज विधेयक में मूल अधिकारों की भी बात कही गई थी।
ठीक है, तो सबसे पहले भारत में बाल गंगाधर तिलक द्वारा इस तरह की मांग की गई। इसके बाद एनी बेसेंट के द्वारा यहाँ पे 1925 में एक बिल पेश किया गया था, कॉमनवेल्थ इंडिया बिल, और इस बिल में इन्होंने यहाँ पर मूल अधिकारों की मांग की थी। ठीक है, फिर इसके बाद जो फेमस रिपोर्ट है 1928 की नेहरू रिपोर्ट, जिसके बारे में हम पढ़ेंगे जब हम आधुनिक भारत का इतिहास पढ़ेंगे, तो इस रिपोर्ट में भी यहाँ पर भारतीयों द्वारा संविधान निर्माण का ये पहला प्रयास था और इसमें भी मूल अधिकार शामिल किए गए थे। ठीक है, तो इसको ध्यान रखना, ये इम्पोर्टेंट बात है क्योंकि हम भारतीयों को चैलेंज मिला था, उस पर ये रिपोर्ट बनी थी और यहाँ पे मूल अधिकारों को हमने शामिल किया था। इसके बाद कांग्रेस का 1931 में अधिवेशन होता है कराची में, अध्यक्षता करते हैं पटेल, और इस सम्मेलन में भी यहाँ पर फंडामेंटल राइट, मूल अधिकारों से संबंधित प्रस्ताव पारित किया जाता है। ठीक है, ये बात इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। कांग्रेस के अधिवेशन को इससे कनेक्ट करके आपसे एमसीक्यू यहाँ पे पूछा जा सकता है। और इसी प्रस्ताव को आधार बनाकर यहाँ पर गांधी जी गोलमेज सम्मेलन में जाते हैं। वो दूसरा गोलमेज सम्मेलन चल रहा होता है, साल 1931 ही है। और यहाँ पर गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी के द्वारा फंडामेंटल राइट्स की मांग रखी जाती है। ठीक है, तो ये भी एमसीक्यू में इम्पोर्टेंट है कि गांधी जी ने वह मूल अधिकारों की मांग ऑफिशियली कब रखी। ठीक है, तो इसको भी यहाँ पे आपको ध्यान रखना है। फिर इसके बाद आपको पता है कि 1935 का भारत शासन अधिनियम आता है, पर इस अधिनियम के अंदर यहाँ पर मूल अधिकारों की बात नहीं की गई थी। ठीक है, इसमें ये बात आप ध्यान रखिएगा। फिर 1945 में एक कमेटी बनाई जाती है तेज बहादुर सप्रू की अध्यक्षता में।
और इस कमेटी में यहाँ पर ये सिफारिश की गई कि संविधान में मूल अधिकारों को शामिल किया जाना चाहिए। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है यहाँ पे। और बाद में जब संविधान सभा का गठन हो जाता है 1945 के बाद, तो आप मुझे बताएंगे कमेंट सेक्शन में अगर आपने पहला लेक्चर देखा है कि संविधान सभा का गठन कब हुआ, पहली बैठक कब हुई। तो यहाँ पे संविधान सभा का जब गठन हो जाता है तो यहाँ पर भी मूल अधिकारों और अल्पसंख्यक अधिकारों पर सरदार पटेल की अध्यक्षता में एक समिति बनाई जाती है। ठीक है, और जे बी कृपलानी की अध्यक्षता में एक उप समिति भी बनाई जाती है। और इस समिति की अनुशंसा में संविधान के भाग तीन में आर्टिकल 12 से लेकर 35 शामिल किए जाते हैं, जो कि सेवन फंडामेंटल राइट्स होते हैं मूल रूप से। तो ये जो बैकग्राउंड है ये इम्पोर्टेंट है मूल अधिकार का। ठीक है, बैकग्राउंड देखिए मैंने आपको दो ही चीज़ों में डिटेल से बताया है। एक तो मैंने संविधान सभा का आपको बैकग्राउंड बताया था, वो भी याद रखिएगा क्योंकि वो भी एग्ज़ाम की दृष्टि से इम्पोर्टेंट है। और दूसरा इन मूल अधिकारों का बैकग्राउंड भी बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी सवाल पूछे जाते हैं। ठीक है, और ras प्री के अंदर दो नंबर के क्वेश्चन में ये जो सातवां मूल अधिकार है जिसे हटा दिया गया, इसके बारे में सवाल पूछा जा चुका है ras मेंस के दो नंबर के क्वेश्चन में। ठीक है, तो इसको समझते हैं कि जो ये सातवां मूल अधिकार था ये अनुच्छेद इकतीस में था और ये था संपत्ति का मूल अधिकार। संपत्ति का मूल अधिकार मतलब जिसके पास जो संपत्ति है वो उसका फंडामेंटल राइट है। और आपको पता है कि मूल अधिकार का अलग उल्लंघन होता है तो यहाँ पे कोर्ट में जाया जा सकता है। और भारत को उस समय विकास करना था तो ज़मीनों की आवश्यकता थी इंडस्ट्रीज़ के लिए, तो यहाँ पर संपत्ति पे अगर मूल अधिकार रहेगा तो फंडामेंटल राइट्स की वजह से सरकार अधिग्रहण नहीं कर पाएगी ज़मीनों का, तो इस वजह से इसको फंडामेंटल राइट की कैटेगरी से हटा दिया गया। ठीक है, चौवालीसवें संशोधन के द्वारा उन्नीस सौ अठहत्तर में तो इसको फंडामेंटल की राइट श्रेणी से हटाकर कहाँ शिफ्ट कर दिया गया, ये ध्यान रखना, इसी की तरह से क्वेश्चन पूछा गया था। तो पहले तो था ये भाग तीन में, तो इसे शिफ्ट कर दिया गया भाग बारह में, और यहाँ पे इसका आर्टिकल बना आर्टिकल तीन सौ ए या तीन सौ क। तो यहाँ पर इसको मूल अधिकार नहीं कह के अब इसको एक लीगल राइट कहते हैं, कानूनी अधिकार कहते हैं। हालांकि कानूनी अधिकार को भी लेकर कोर्ट में जाया जा सकता है, पर वहाँ पे उसकी गारंटी की वो नहीं होती है ना, गारंटी नहीं दी जाती, उसमें परिस्थितियों को देखा जाता है। तो इसी वजह से आपके जो वर्तमान में मूल अधिकार हैं वो सात की जगह छः ही रह गए हैं। ठीक है, वो दो नंबर का जो क्वेश्चन पूछा था तो ये इतनी डिटेल देते अगर आप दो नंबर में तो जाके उसमें परफेक्टली यहाँ पे दो नंबर आपको मिलते हैं। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इसको। चलिए, तो अब हम आते हैं हमारे मूल अधिकारों पर। तो मूल अधिकार हमें पता है कि आर्टिकल बारह से लेकर पैंतीस तक हैं। तो हम शुरू करेंगे एक एक आर्टिकल की बात। तो सबसे पहले ये ध्यान रखिए कि मूल अधिकार आए कहाँ से हैं। तो जब मैं संविधान के आपको सोर्स बता रहा था तो उसमें मैंने बताया था कि ये अमेरिका के संविधान से लिए गए हैं। अभी हमने बात भी की थी कि अमेरिका ने संविधान के द्वारा मूल अधिकार पहली बार दिए थे विश्व में। ठीक है, तो इन्हें वहीं से लिया गया है, यूएसए से। दूसरी बात, जो आर्टिकल पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस और तीस हैं, ये यहाँ के नागरिकों को ही प्राप्त हैं। ठीक है ना, ये बात ध्यान रखिएगा। जबकि इनके अलावा जो शेष अधिकार हैं जो भी बचते हैं वो यहाँ पर सभी व्यक्तियों को प्राप्त है। अब ये क्या बात हुई नागरिकों को और सभी व्यक्तियों की, तो इसको हम देख लेते हैं। देखिए, जब मैं बात कर रहा हूँ कि नागरिकों को प्राप्त हैं तो नागरिक का मतलब है भारतीय। ठीक है, और जब मैं कह रहा हूँ कि ये व्यक्तियों को प्राप्त है तो व्यक्ति में भारतीय भी आ जाते हैं और विदेशी भी आ जाते हैं। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है यहाँ पे। चलिए, अब मूल अधिकार एक्चुअल में है क्या, मूल अधिकारों की प्रकृति क्या है, ये क्वेश्चन पूछा गया है सिविल सर्विसेज में। इनकी नेचर किस तरह की है। तो मूल अधिकारों की जो प्रकृति है उसके बारे में कहा जाता है कि ये नकारात्मक है या निषेधात्मक है।
अब यहाँ पे नकारात्मक या निषेधात्मक का मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ है यहाँ पे कि व्यक्ति की स्वतंत्रताओं को यहाँ पे सुनिश्चित किया जा रहा है, इसीलिए मूल अधिकार ये शामिल किए गए। और मूल अधिकार कहने का मतलब ये है कि राज्य इन्हें व्यक्ति से नहीं छीन सकता। राज्य के पास इतनी शक्ति नहीं है कि वो मूल अधिकारों को छीन ले परमानेंटली, ठीक है ना। आपातकाल के दौरान अलग स्थिति होती है, वो अस्थायी स्थिति होती है, पर परमानेंटली राज्य मूल अधिकारों को ले ले वापस, ऐसा नहीं हो सकता। इसलिए ये राज्य की दृष्टि से नकारात्मक या निषेधात्मक है। राज्य की शक्ति को नियमित करते हैं, नियंत्रित करते हैं, एक सीमा में बांधते हैं, ठीक है। तो ये एक्चुअल में व्यक्ति को और राज्य के विरुद्ध है। राज्य की जब देखिए, जब मैं polity में राज्य या स्टेट शब्द बोलूँगा तो आपको गवर्नमेंट से लेना है इसका मतलब, ठीक है। तो व्यक्ति को ये राज्य के विरुद्ध प्राप्त हुए हैं, इसलिए इनकी जो प्रकृति है वो राज्य के दृष्टिकोण से नकारात्मक या निषेधात्मक है। इसको ध्यान रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट बात है, इस पर क्वेश्चन पूछा गया है मूल अधिकारों की प्रकृति पर। चलिए अब हम एक एक आर्टिकल को यहाँ पे डिस्कस करते हैं। तो यहाँ सबसे पहले हम बात करते हैं अनुच्छेद 12 की, क्योंकि ये आर्टिकल 12 से ही शुरू होते हैं। तो आर्टिकल 12 में क्या लिखा गया है? तो देखिए, आर्टिकल 12 में स्टेट या राज्य की या सरकार की परिभाषा दी गई है। यहाँ पर राज्य की परिभाषा दी गई है कि राज्य या स्टेट का मतलब क्या होता है, ठीक है। देखिए, राज्य और स्टेट का मतलब क्या होता है तो आपको थोड़ी सी इसकी जानकारी होनी चाहिए कि जब भी संविधान में राज्य शब्द का प्रयोग हो रहा है तो इसका मतलब हो रहा है कि इस परिभाषा में भारत सरकार आ जाती है, संसद आ जाती है, राज्य सरकार आ जाती है, राज्य का विधानमंडल आ जाता है, जैसे राजस्थान में राजस्थान सरकार और यहाँ की विधानसभा, ठीक है। भारत के जो भी अधिकृत क्षेत्र हैं, भारत की जो सीमा में आते हैं, वहाँ पे भारत सरकार के द्वारा स्थापित, ये बात गौर कीजिएगा, इन उपरोक्त चारों के द्वारा जो भी संस्था की स्थापना की गई है।
या इनके द्वारा किसी संस्था को सहायता दी जा रही है, ठीक है, फाइनेंशियली हेल्प की जा रही है, तो ये भी राज्य की कैटेगरी में ही आएंगे, ये भी राज्य के परिभाषा के दायरे में ही आएंगे। क्योंकि 2005 में एक निर्णय आया था सुप्रीम कोर्ट का और उसमें कोर्ट ने कहा था कि लघु उद्योग भी सरकार में शामिल हैं, और ऐसा भी कहा था कि किसी कंपनी में यदि सरकार की भागीदारी एक प्रतिशत भी है तो भी वह राज्य के अंतर्गत ही आता है। ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पे राज्य की परिभाषा भी दी गई है। तो ये ध्यान रखिएगा कि राज्य की परिभाषा होती क्या है। अब बात यह है कि ये सभी तो राज्य की परिभाषा में आते हैं, और राज्य की परिभाषा में कौन नहीं आते हैं। ठीक है, तो देखिए न्यायालय राज्य की परिभाषा में नहीं आता। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन है छोटे छोटे एमसीक्यू, क्योंकि मैं आपको बार बार कहता हूँ कि सबसे डिफ़िकल्ट क्वेश्चन सिविल सर्विसेज में जो बन सकते हैं या तो वो polity के होंगे या इकोनॉमी के होंगे। बाकी कहीं भी आपको इस तरह के क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेंगे जो समझ में नहीं आ रहे हो। और इन दो सब्जेक्ट से ऐसे क्वेश्चन बन सकते हैं जिसे समझने में भी आपको काफ़ी दिमाग लगाना पड़ेगा कि एक्चुअल में पूछ क्या रहा है, ऑप्शन बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न वाले हो सकते हैं। ठीक है, तो इन दो को जब भी पढ़ें तो इन दो में तो बिल्कुल आपको रट्टाफिकेशन यहाँ पे नहीं करना है। ऐसे समझ के मत जाना कि आर्टिकल बारह में पूछ लेगा क्या है या तेरह में पूछेगा क्या है, क्योंकि polity का लेवल जब बढ़ जाएगा तो एक दो सवाल करने भी बहुत चैलेंजिंग हो जाते हैं यहाँ पे अच्छे लेवल पे। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं कि इसमें न्यायालय को राज्य की परिभाषा में नहीं रखा गया है। ठीक है, इसके अलावा जो भी निजी संस्थाएं हैं जिसमें सरकार की कोई भागीदारी नहीं है, प्राइवेट इंस्टीट्यूट, तो मैंने बताया कि अगर एक प्रतिशत भी है सरकार की हिस्सेदारी तो वह राज्य की कैटेगरी में आ जाएगा, ओवरऑल वैसे वो नहीं आएगा। ठीक है, तो ये राज्य की कैटेगरी में यहाँ पे नहीं आते हैं। चलिए अगली बात करते हैं आर्टिकल तेरह की। ये भी आपके लिए इम्पोर्टेंट है। वैसे देखिए मूल अधिकार में एक एक आर्टिकल इम्पोर्टेंट है, बार बार मैं एक चीज़ को बताऊंगा आर्टिकल को, ये इम्पोर्टेंट ये इम्पोर्टेंट, तो ये तो रहने दीजिए, और आपको सभी आर्टिकल यहाँ पर अच्छे से याद होने चाहिए। ठीक है, कम से कम मूल अधिकारों के। तो तो आर्टिकल तेरह में लिखा गया है कि मूल अधिकारों, देखिए दो चीज़ें हैं, एक तो है मूल अधिकार।
और दूसरी तरफ हैं कानून, ठीक है, दूसरी तरफ है विधियाँ, लॉ, कानून, जो भी कह सकते हो आप। तो यहाँ पर आर्टिकल तेरह कहता है कि मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करने वाली विधियाँ शून्य हो जाएंगी या शून्य ही रहेंगी। मतलब ऐसे अगर कानून हैं जो मूल अधिकारों को सीमित करते हैं या इनका हनन करते हैं या कोई ऐसा कानून बना है जिससे मूल अधिकार कम हो जाते हैं, तो ऐसे कानून को ज़ीरो कर दिया जाएगा। ठीक है, अब कैसे किया जाएगा, यहाँ पे दो तरीके बता रखे हैं आर्टिकल तेरह फर्स्ट और तेरह सेकंड में। तो ठीक है, तो दो तरीके हैं, इनको समझिए। अब पहला बता रखा है कि संविधान आपका लागू हुआ है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। ठीक है, तो यहाँ पे हमको पता है कि हमने भारत शासन अधिनियम से काफ़ी कुछ लिया है। तो अगर 26 जनवरी 1950 से पहले कोई ऐसा कानून या ऐसी विधि या ऐसा लॉ बना हुआ है जो फंडामेंटल राइट से मैच नहीं खा रहा है, पहले का कानून है ये, ठीक है, तो इसको मैंने पहले लिख दिया है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास से पहले। तो ऐसा कोई कानून पहले से बना हुआ है जो कि फंडामेंटल राइट से अगर मैच नहीं खा रहा है या वो फंडामेंटल राइट्स को सीमित कर रहा है या उनको उल्लंघन कर रहा है, तो वो जिस लेवल तक उल्लंघन कर रहा है, मान लीजिए कि फंडामेंटल राइट्स को हम अगर वेन आरेख से दिखाएं तो इस हिसाब से दिखाते हैं और कानून को दिखाएं तो इस हिसाब से दिखा सकते हैं। वेन डायग्राम से आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये कानून है, ये फंडामेंटल राइट है। तो इस विधि में ये कहा गया है कि ये जो कानून है ये जिस हद तक उल्लंघन कर रहा है फंडामेंटल राइट्स के प्रावधानों का, तो वहाँ तक इस कानून की जो सीमा है वो ख़त्म हो जाएगी। मतलब ये उस लिमिट तक उल्लंघन नहीं करेगा, पूरा कानून रद्द नहीं होगा, केवल वो पार्ट रद्द होगा जो उल्लंघन कर रहा था। मतलब फंडामेंटल राइट यहाँ पे प्रभावी हो जाएगा। इसको ध्यान से समझिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो यहाँ पे ओवरऑल इसको क्या कहेंगे कि संविधान लागू होने से पहले का कोई कानून है और वह मौलिक अधिकारों का उल्लंघन कर रहा है, तो उल्लंघन की सीमा तक वह मूल अधिकारों को, मतलब वहाँ पे उस कानून को नहीं माना जाएगा जिस सीमा तक वो मूल अधिकारों का उल्लंघन कर रहा है। पर पूरी तरह से इसको शून्य नहीं कहा जाएगा, ये बना रहेगा, पर जो भी पार्ट इसका विरोध करता है उसे हटा लिया जाएगा। इस सिद्धांत को यहाँ पे कहा जाता है आच्छादन का सिद्धांत।
या ग्रहण का सिद्धांत। ये बड़ा कंफ्यूजन हो सकता है, इसलिए इसको वेन डायग्राम से आपको बेटर समझ में आ जाएगा। ठीक है, चलिए, तो ये तो हुआ एक तरीका कि ऐसी विधि हो सकती है जो पहले ही बन गई हो लागू होने से पहले। नेक्स्ट, तो नेक्स्ट ये है कि मान लीजिए कि संविधान लागू हो गया और उसके बाद कोई ऐसी कानून या विधि बनी और ये जो कानून और विधि बनी ये अब मौलिक अधिकारों का उल्लंघन कर रही है, फंडामेंटल राइट्स का। ठीक है, तो अब यहाँ पे क्या होगा, तो इसको वापस वेन डायग्राम से समझिए। यहाँ फंडामेंटल राइट्स हैं, यहाँ पे आपका लॉ है। तो यहाँ पर है कि संविधान लागू होने के बाद की विधि है, मौलिक अधिकारों का उल्लंघन कर रही है, तो उल्लंघन करने वाले भाग को पृथक करके समाप्त कर दिया जाता है। मतलब ये जो पार्ट है इस लॉ का, इसे अलग कर दिया जाएगा, क्योंकि ये जो पार्ट है यहाँ पे फंडामेंटल राइट्स का लिमिट कर रहा है, यहाँ इसे छोटा कर रहा है, और इस सिद्धांत को कहा जाएगा पृथक्करण का सिद्धांत। ठीक है, तो ये बात यहाँ पे ध्यान रखिएगा। दोनों में अंतर पूछा जा सकता है और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो दोनों से आपको क्या समझ में आया ये आपको वापस बता दूं। कानून पहले का है और उल्लंघन कर रहा है तो फंडामेंटल राइट्स के द्वारा वो दब जाएगा, फंडामेंटल राइट उसे दबा देगा और वो प्रभावी नहीं प्रभावित नहीं करेगा फंडामेंटल राइट्स को। तो यहाँ पे फंडामेंटल राइट्स ने ढक दिया है या उसको ग्रहण लगा दिया है, उसके ऊपर प्रभावी हो गया है फंडामेंटल राइट्स। देखिए यहाँ पे क्या हुआ, कानून बाद का है और उल्लंघन कर रहा है, तो इस पार्ट को अलग कर दो, ठीक है, क्योंकि ये उल्लंघन कर रहा है, और अलग करके इसे समाप्त कर दो। यहाँ पे इसे समाप्त कर दिया जाता है, यहाँ पे इसे समाप्त नहीं किया जाता, ठीक है, इसको ध्यान रखना। तो अब क्वेश्चन उठता है कि जो आच्छादन का सिद्धांत है वो पहले बनी हुई विधियों पे तो लागू होता ही है, ठीक है, और यहाँ पृथक्करण का सिद्धांत बाद वाली विधि पे लागू होता है, ठीक है, इसमें ध्यान रखना आप। तो ये है मूल अंतर आच्छादन के सिद्धांत में और पृथक्करण के सिद्धांत में। ये कोशिश की है मैंने इजीली समझाने की, अगर फिर भी आपको समझ में नहीं आए तो मुझे पूछ लेना, इम्पोर्टेंट है, इसे छोड़ना नहीं है, क्योंकि यहाँ से जो क्वेश्चन है वो बनता ही बनता है, ठीक है, बड़ा अच्छा क्वेश्चन बनता है यहाँ से। चलिए तो अब नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे आर्टिकल चौदह की। देखिए मैं बार बार कर रहा हूँ, इस तरह की गलती मत करना कि सिंपल आर्टिकल रट जाओ और उसके भरोसे आप एग्जाम में जाओ कि ये पास हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे समझ के ही जाना है हर चीज़ को polity में। चलिए अगला है समानता का अधिकार, और समानता का अधिकार दे रखा है अनुच्छेद चौदह से लेकर अनुच्छेद अट्ठारह तक। अब यहाँ पे भी ट्विस्ट है, ठीक है। ट्विस्ट क्या है कि समानता के अधिकार को हम दो तरह से वर्गीकृत करते हैं। दो तरह से कैसे करते हैं, जैसे अगर हम प्योरली आर्टिकल 14 की बात करें तो आर्टिकल 14 हमको कहता है कि राज्य किसी भी व्यक्ति को कानून के समान संरक्षण और कानून के समक्ष समानता से वंचित नहीं करेगा। देखिए ये है इसकी लाइन, कानून के समान संरक्षण और दूसरा है कानून के समक्ष समानता। अभी ये क्लियर हो जाएगा आपको। देखिए जब मैंने आपको बताया था कि संविधान अलग अलग सोर्स से लिया गया है, तब मैंने आपको ये दोनों चीज़ें बताई थी उस टाइम कि इनका डिस्कस हम मूल अधिकारों में पढ़ेंगे। तो अब मुझे अगर आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं तो बताइए कि कानून का समान संरक्षण और कानून के समक्ष समानता ये दोनों किस किस देश से के या किस देश के संविधान से लिए गए हैं। तब तक हम इसकी आगे बात करते हैं। देखिए इसको समझिए, कानून के समक्ष समानता, इस बात का क्या मतलब है? इसका बात का मतलब सिंपल सा समझ आता है कि जो भी कानून होगा, जो भी लॉ होगा स्टेट का, उसके सामने सारे इक्वल हैं, ठीक है।
तो मतलब कि विधि के समक्ष समानता, ये चूँकि हमने ब्रिटिश संविधान से ली है, तो इसमें यह है कि हम यहाँ पे नागरिकों को एक ही कानून के तहत बांटेंगे। ऐसा नहीं है कि किसी नागरिक को हमने विशेषाधिकार दे दिए और उसे छूट दे दी कि भाई आप इस कानून का उल्लंघन कर सकते हो, ऐसा नहीं होगा। किसी को कोई विशेषाधिकार नहीं मिलेगा कानून के सामने, ठीक है। तो विधि के समक्ष सभी समान रहेंगे। लॉ सभी को इक्वली ट्रीट करेगा, क्योंकि लॉ इज़ अल्टीमेट, कानून ही सर्वोच्च है। तो एक्चुअल में इस लाइन से हमने क्या सीखा? इस लाइन से हमने सीखा कि ये विधि के शासन पर बल देता है। ये बताता है कि law is the fundamental part of our constitution, ठीक है। तो ये एक्चुअल में एक नकारात्मक अवधारणा भी है राज्य के दृष्टिकोण से, क्योंकि ये राज्य के राज्य को प्रोहिबिट करता है कि आप किसी को विशेषाधिकार नहीं दे सकते, विधि ही सर्वोच्च है, ठीक है। परंतु यहाँ पे इसके कुछ अपवाद हैं। विधि सबके लिए समान व्यवहार करेगी, पर इसका मतलब ये नहीं है कि एक राष्ट्रपति को आम नागरिक की तरह ट्रीट किया जाएगा, ठीक है। यहाँ पे इसके लिए अपवाद छोड़े गए हैं राष्ट्रपति के लिए, राज्यपाल के लिए, जो यहाँ पे हमारे विदेशी दूतावास हैं उनके लिए, ठीक है। और जो सांसद होते हैं उनको विशेषाधिकार दिए जाते हैं, ठीक है। तो ये हम धीरे धीरे पढ़ेंगे सांसदों के विशेषाधिकार क्या क्या होते हैं। तो यहाँ पर ये कुछ अपवाद हैं और बाकी इन अपवादों को छोड़ दें तो लॉ इज़ अल्टीमेट, सभी को समान तरीके से यहाँ पे ट्रीट किया जाएगा यहाँ पे, ठीक है। ये यहाँ पे ध्यान रखना। दूसरा पार्ट, कानून का समान संरक्षण, ठीक है, ये लिया गया है यहाँ पे यूएसए के संविधान से। अब इसका मतलब यहाँ पे क्या होता है? इसका मतलब होता है, देखिए कि अभी आपने कहा कि लॉ सबके साथ समान ट्रीट करेगी, तो इस बात के दो पहलू हैं। एक पक्ष तो है कि लॉ होना चाहिए, दूसरा जो लोग हैं उनकी पहुंच लॉ तक होनी चाहिए, ठीक है। दोनों पहलू जब काम करेंगे तब आपका पहली बात ये सत्य होएगी कि अगर देश में कानून है तो ठीक है, पहला पॉइंट। दूसरा कि जो लोग हैं जिनके साथ, जिनके ऊपर लॉ लागू हो रही है उनकी पहुंच भी तो कानून तक होनी चाहिए, तभी तो कानून उनके साथ समानता का व्यवहार करेगा। पर यहाँ पे हो सकता है कुछ ऐसे लोग हों जो अंडर प्रिविलेज्ड हों, मतलब वो इतने पिछड़े हुए हों कि वो जानते ही नहीं हैं कि कानून क्या है। यहाँ पे मैंने कहा था कि विशेषाधिकार नहीं मिलेंगे, पर मैं यहाँ कह रहा हूँ कि कुछ ऐसे लोग भी हो सकते हैं जो बिल्कुल ही कानून की पहुँच से बहुत दूर हैं। उनके समक्ष अगर कानून को लाना है तो पहले इनको थोड़ा पीछे से सपोर्ट देना होगा, ठीक है, और इनके सपोर्ट के लिए कुछ कानून बनाने पड़ेंगे ताकि ये बराबरी की लाइन में आकर खड़े हों, और इसे ही कहा जाता है कानून का समान संरक्षण। ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा, बड़ा कंफ्यूजन हो जाता है जब ये आपसे पूछ लिया जाता है कि विधि के समक्ष समानता और विधि के समक्ष समान संरक्षण एक दूसरे के पूरक हैं, है ना, एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री हैं, तो किसको कैसे आप प्रूव करोगे इस बात को। तो आर्टिकल 14 में ये दोनों चीज़ें लिखी गई हैं। तो यहाँ पर आप बात शायद समझ गए हों कि जो पहला पक्ष है कहता है कानून के समक्ष समानता, तो मतलब कोई विशेषाधिकार नहीं, सब लोग बराबर की लाइन में खड़े हैं, कानून सब पे को इक्वली ट्रीट करेगा, बस कुछ अपवाद हैं। दूसरा पॉइंट कहता है कि हो सकता है आपने विशेषाधिकार तो नहीं दिए हों, पर कुछ ऐसे लोग हों जो इस लाइन में बहुत पीछे हों, अंडर प्रिविलेज्ड हों, तो पहले उनको बराबरी पे लाओ, और उनको बराबरी पे लाने के लिए आपको वेलफेयर स्टेट की भूमिका निभानी पड़ी होगी। यहाँ पर ये संविधान राज्य को निर्देश देता है कि यहाँ पर आप कुछ कानून बनाओ जिससे जो पिछड़े वर्ग हैं वो आगे आएँ, ताकि कानून का जो समान संरक्षण हो वो सुनिश्चित हो। ठीक है, तो इसको समझिएगा, ये दोनों चीज़ें एक दूसरे के अपोजिट नहीं है, बल्कि एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री रूप में यहाँ पे कार्य करती हैं। ठीक है, तो इस चीज़ को यहाँ पे ध्यान रखना है क्योंकि ये दोनों आपको कंफ्यूज कर सकती हैं, क्योंकि विधि के समक्ष समानता तभी प्रभावी रूप से लागू होगी जब विधि तक सभी की पहुंच हो। ठीक है, एक सिंपल सी लाइन में इस तरह से समझ सकते हैं। तो ये इम्पोर्टेंट बात है क्योंकि इन दोनों पर क्वेश्चन आता है, इन्हें एक दूसरे की कॉम्प्लीमेंट्री कहें या इन एक दूसरे के विरोधी कहें, इस तरह से आपसे सवाल पूछा जा सकता है। ठीक है, तो इसको यहाँ पे ध्यान रखना। और यहाँ पर स्टेट को ये छूट मिल जाती है। देखिए यहाँ पर स्टेट को क्या हो गया था, स्टेट पे प्रतिबंध लग गया था कि आप किसी को विशेषाधिकार नहीं दोगे, पर यहाँ पर इस सेकंड वाले पार्ट में जो यूएसए से लिया गया है, यहाँ पर स्टेट को छूट मिल गई कि वो पिछड़े वर्गों के लिए कुछ करे, उनको बराबर लाने के लिए। ठीक है, और इसके लिए वो कुछ वर्गीकरण कर सकता है कुछ लोगों को आगे लाने के लिए, पर यह वर्गीकरण मनमाना नहीं होना चाहिए, इसे किसी लॉजिक पे बेस्ड होना चाहिए। तो ये है आपका कानून के समक्ष संरक्षण और कानून के समक्ष समानता। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं दोनों। हमने आच्छादन का सिद्धांत और पृथक्करण का सिद्धांत में अंतर समझे और हम इन दोनों बातों में अंतर समझे। ठीक है, तो फिलहाल हम आज के लेक्चर में इतना ही करेंगे और कल शुरू करेंगे नेक्स्ट बातें। और सबसे ज़्यादा जो कन्फ्यूज़न होता है वो आर्टिकल तेरह और चौदह में ही होता है। ठीक है, फिर इसके बाद इतना कन्फ्यूज़न आपको देखने को नहीं मिलेगा, फिर इजी चलेगा काम थोड़ा। तो चलिए, इसमें फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट सेक्शन में या टेलीग्राम में मुझे पूछ लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक थैंक यू।